आपको हमारे चैनल खुशाल घराने में तो आज हम बनाने लगे हैं दाल वाली रोटी मून की डाल हमने बनाई थी कल तो थोड़ी सी बच गई है तो हमने सोचे चलो से आटे में घूनते हैं और आपको भी अपनी रस्पी दिखाते हैं तो चलो स्टार्ट करते हैं दो कप जो हमने दो कप लो बड़े वाले उसके हमने आटे के लिए और एक चम उतना ही उससे कम थोड़ा साटा लेंगे और इसी दार के अंदर जो है वाटे को में बूलना है अच्छे से कितने मज़ीदार लग दी इसको अच्छे से गूल लेते हैं और फिर मैं आती है अच्छे से जो हैं मिक्स करने के लिए अच्छे से दाल वाला अटा जो है वो गूट कर आप लेख जाया अब इसको पांच से दैसमिनट के लिए जो हैं इसको रखचेंगे और उसके बाद हम रोटी बनानी स्टार्ट करें ग़्यां रोटी हमारी तबे पे आ चुकी है दाल वाली रोटी मज़ेदार क्रिस्पी आप ट्राय जरूर कीजिएगा फिडबेक जरूर दीजिएगा क्यूंकि यह बहुत मज़ेदार बने के बहुत जादा यह मेरी सासुमा की रेसिपी है तो आप ट्राय जरूर कीजिएगा आपको भी पसंद आईगी हमारी क्रिस्पी डाल वाली रोटी हमारी बन रही है इसको अच्छे से कड़क करेंगे देखें कितनी मज़ेदार क्रिस्पी जो है हमारे डाल वाली रोटी तेहार है फ्रेंड्स मेरी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा लाइक कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल वाली रोटी तो चलें डाल वाली रोटी हमारे मज़ेदार डाल वाली रोटी क्रिस्पी हम इसे मकषन के साथ भी खा सकते हैं हम इसे दही के साथ भी क्रिस्पी हैं हम इसे आम कीजिएगा शेर कला ना मुलेगा मैं आओंगे अपनी नेक्स विस्पे के साथ तब तब के लिए आदा कीजिए अपनी नेक्स विस्पे के साथ